रोजाना राशीफल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें नमस्कार दोस्तों जय मातादी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यह समय जिनका भी बड़ी है या फिर मैरेज अनुवर्सरी है उन्हें मेरी और सी धेर सारी सुब काम नाएं दोस्तों आज से मात करने जा रहे हैं बोदवार 23 जून 2021 को आपका देनिक राश्ची फल के बारे में आज आपकी गरहों की स्तिती कैसी रहेंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन सभी का अशर आपकी राश्ची पर क्या होगी चलिए हम पूरिविश्टार से जानेंगी तो इससे आंत तक आप जरूर देखें आप से छोटा सा अनुरोध है आप स्रधाभाव सी कमेंट बॉक्स में ओम गनेशाय नमहा लिख सकती हैं चलिए दैनिक राश्ची फल शुरुवात करती हैं आज की पंचांग सी 30 जून 2021 दीन आज बोदवार का है और आसार मास के क्रिश्न पक्च की सश्टी तिथी बन रही है यहां दो पहर के एक बसकर अठारा मिनट तक चलेगा और इसके उपरांग सब्तमी तिथी आरम हो जाएगी नक्षद रहेगी पूरु भाद्र पदा यहां रात्री के दो बज कर तीन मिनट तक चलेगा और इसके उपरांग उत्तर भाद्र पदा नक्षद प्रारम हो जाएगी योग की बात करें तो आयश्मान नामक योग बन रही है यहां सुभ है कि 11 बज कर 14 मिनट तक चलेगा और इसके उपरांग सोभा की नामक योग आरंब हो जाएगी जोकी ठीक छाम की 7 बज कर 14 मिनट तक चलता रहेगा और आज के दिन कोई भी सुभ समयड नहीं है बात करती है आज का राहुकाल का यहाँ दो पहर के बारा बज कर तीस मिनट से लेकर ठीक दो पहर के दो बज कर ग्यारा मिनट तक चलेगा याद रखेगा दोस्तों राहुकाल के समय किसी भी तरह की नए और सुब कारी की सुरुवात आप बिलकुल भी ना करें अन्य था वीगन बाधाएं आज शक्ती है अब बात करती ही आपके देनिक राश्य फल कैसा रहेगा आज का दिन और क्या कहती है आपकी राश्यों कन्या राश्य वाले जादक हम आपको बताना चाहेंगी सितारे आज आज आपके बता रहे हैं कि आज आप प्रशन होंगे और सरकारी कारी आज आपके आगे बढ़ेंगे हम आपको बताना चाहेंगे विवसाय सम्मदी दिकतें दूर होने की संभावना है और आज के दिन रेण की रकम चुका पाएंगे और वैसे तो सेहत को लेकर आज आप थोड़ा चिंतित भी हो शकती है सेहत का ध्यान रखें और खान पान का बिश्यश ध्यान रखें हम आपको बताना चाहेंगे आपको प्रभु की अराधना से मानशिक सांती मिलेगे और अनुभवी व्यक्ति की शला से आपकी परिशानी दूर होगी हम आपको बताना चाहेंगे वितिय निवेश की प्रष्टाब मिलेंगे और आज आपके कारी मन माफिक होगी हम आपको बताना चाहेंगे सुक सम्रिदी होगी और नए काम आज आपको मिल सकती है हम आपको बताना चाहेंगी आमदिनी के नए मौकी मिलेंगे और आपके कारी समय पर पूरी होगे और यह समय पुराने मित्रों से मुलाकात होगी और अंजान लोगों से आप सावधान रहें शावधान रहें यह आपके लिए अच्छा रहेगा कन्या राश्ची वाले जाय तक बौधी काम में सफल होगी और मन धार्मिक की और आकर्शित होगा हम आपको बताना चाहेंगी आकासमात बड़े लाव से आप परशन दिख सकती है और दामपत जीवन में खुशियां बनी रह सकती है हम आपको बताना चाहेंगी किसी नई परउजना पर काम करने से पहले अच्छी तरह से सोच समझ ले अन्य था आपके लिए नुक्षान होगा और आपके साथ के कुछ सरार्ती लोग आपके काम में दखल अंदाजी करने की कोशिस करेंगे हम आपको बताना चाहेंगी आफिस में कुछ लोग बात या जानकारी आप से छिपाने की कोशिस कर सकती है इसलिए आपको आज सतर्क और सावधन रहने की अवश्यकता है आज आपका सुबरंग हरा है और भाग्यंग एक है दोस्तों अगर आप भगवान श्री गनेश जी का सच्चे भगत हैं और उनका सीधा आश्चिरवात प्राप्त करना चाहती है तो वीडियो को अभी लाइक कर दें और श्रदा भाव सी कमेंट बॉक्स में ओम गनेशाय नमह लिख सकती है धन्यवाद आपका दीन सुब रहे हर हर महादिव